सो, दोस्तों यदि आप हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं तो आप जानते हैं कि मैंने आपको BUSD के बैन के बाद बताया था कि कैसे BUSD का प्रभाव जो है वो बिटकॉइन के ऊपर पड़ेगा। आज मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा कि कितनी मात्रा के BUSD जो हैं बैन होने के बाद ऑलरेडी बिटकॉइन में तब्दील हो चुके हैं, कितने BUSD जो हैं वो अभी तब्दील होने बाकी हैं, यानी कि BUSD से संबंधित जितना भी पैसा फ्लो होना है जो विड्रॉ नहीं हुआ है वो क्या बिटकॉइन के प्राइस को और पंप करेगा, हमारे अगले सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या है, और मोर इंपॉर्टेंटली फेड की तरफ से इस समय सबसे बड़ा जो खतरा है वो केवल ये है कि फेड की तरफ से यानी कि जो यूएस का सेंट्रल बैंक है उनकी तरफ से रेट हाइक की एग्रेशन शायद बढ़ सकती है, केवल वो खतरा है। ओवरऑल लग रहा है कि bitcoin wants to go up. यदि आप इस चार्ट से भी देखें जो डेली four hourly time frame का चार्ट है, अगर मैं थोड़ा जूम इन करके देखूं तो अभी हाल फिलहाल में 16 फरवरी को आए हुए हमारे रिसेंट हाई यानी कि 25,200 को लग रहा है कि बिटकॉइन दोबारा से ब्रेक करना चाहता है। ये बहुत ही अच्छा एक बुलिश सिग्नल मैं मानूंगा, क्योंकि मार्केट में जैसे मैंने आपको कल की वीडियो में भी कहा इतने नेगेटिव सेंटिमेंट्स हैं, दो फेड लोकल चेयर्स, दो स्टेट्स के जो है फेड हेड्स ने बोला है कि वो वोट कर रहे हैं कि 50 बेसिस पॉइंट का हाइक हो, contrary to what market is expecting. उसके बावजूद स्टॉक मार्केट डाउन हुई, बट बिटकॉइन जो है देखिए कितनी शानदार वापसी करी, ऑलमोस्ट चार लगातार ग्रीन कैंडल्स बनाकर। यहाँ पर भी एक तरह से अगर आप देखें तो हैमर कैंडल बना रहा है। मैं आपको आज इस वीडियो में डिटेल में टेक्निकल भी समझाऊंगा कि हैमर हैंडल क्या होता है और हैमर कैंडल जो होती है वो क्यों बहुत ज़्यादा बुलिश कैंडल होती है, एक एग्जांपल्स के थ्रू बताऊंगा। बट अगर मैं वन आवरली टाइम फ्रेम पर एक बार जूम आउट करके देखूँ तो हायर लोज बन रहे हैं, that is also progressive direction, कि ऐसा लगता है कि बिटकॉइन ऊपर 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 जाना चाहता है जब हर कैंडल का जो लो है वो पिछले लो से ज़्यादा ऊपर होता है। That's also very bullish signal. But हमारे पास डेफिनेटली कुछ नेगेटिव न्यूज़ है मार्केट में। कुछ जैसे मैंने आपको कहा कि दो स्टेट्स के फेड्स ने ओपन में कहा है कि भैया हम जो हैं बहुत ही ईगरली पुश कर रहे हैं फेड के चेयर को, मेन जो चेयरमैन है उनके जेरोम पावेल, कि अगली एफओएमसी मीटिंग में 50 बेसिस पॉइंट का हाइक करें, जो कि बहुत ही बुरा होगा मेरे विचार से अर्थव्यवस्था के लिए। स्टॉक मार्केट को भी अगर आप देखें, स्टॉक मार्केट में भी एक हैमर कैंडल बनी है, मैं आपको विस्तार से बताता हूँ हैमर कैंडल होती क्या है। हैमर कैंडल अक्सर क्या होता है, ट्रेंड रिवर्सल होता है शॉर्ट टर्म में। अब यहाँ पर ट्रेंड देखिए पिछले दो दिन का क्या है, एक लंबी रेड कैंडल बनी और उसके बाद दूसरी रेड कैंडल बनी, जिससे रेड कैंडल का जो बॉटम है वो बहुत नीचे तक गया, बट क्लोजिंग होने तक उस रेड कैंडल ने जो है कहा कि नहीं मैं दम नहीं तोड़ने वाली, मैं नीचे नहीं क्लोज होने वाली 4000 पे, वो क्लोजिंग होते होते चार हज़ार पिचासी तक आ गई। This is a classic hammer candle जो एक डिक्लाइनिंग या दो डिक्लाइनिंग कैंडल के बाद तीसरी कैंडल जो बहुत लो जाके क्लोजिंग से पहले अप आने की कोशिश करती है, वो दर्शाती है कि मार्केट जो है is trying to reverse the trend. अब यहाँ पर आप जूम इन करके देखें तो बिल्कुल वैसा ही हुआ है कि सेशन के दौरान जो ट्रेडिंग सेशन था S and P five hundred का यहाँ पर, उस दौरान बहुत नीचे तक प्राइस गया, बट क्लोजिंग आते आते प्राइस ने बहुत शानदार वापसी करी। इसका मतलब अगर ट्रेडिंग सेशन थोड़े और घंटे चालू रहता, आपको पता होगा स्टॉक मार्केट केवल आठ घंटे के लिए खुलती है, तो शायद प्राइस और ऊपर जाता और ये बुलिश मोमेंटम जो है वो सोमवार को कैरी रहने के चांसेस है, अनलेस संडे या सैटरडे के रात को यूएस में आके कोई और एक फेड चेयरमैन ये ना बोल दे कि हमने तो कन्विंस कर दिया जेरोम पॉवेल को कि अगला रेट हाइक 50 बेसिस पॉइंट का आए। गौरतलब है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस बार जो लास्ट रेट हाइक हुआ था वो 25 बेसिस पॉइंट का आया था और मार्केट इस बात को फैक्टर करके चल रही है कि एक और 25 बेसिस पॉइंट का रेट हाइक आएगा, यानी कि 0.25% का। उसके बाद rate hike US government rate hike करने बंद कर देगी, इंटरेस्ट रेट बढ़ाने बंद कर देगी, जिसका मार्केट को हमेशा फायदा रहता है। हैमर कैंडल की बात करें तो अपने अभी हमने हाल ही में देखा था कि हैमर कैंडल बनने के बाद प्राइस ऊपर गया था, ये जो उसके तुरंत बाद की कैंडल है। ये आपको एक और ट्रेंड बताना चाहूँगा दोस्तों, जब इस तरह की वॉलेटाइल मार्केट होती है तो लोग क्या करते हैं, हैमर कैंडल्स पे ट्रेड करते हैं कि जब एक हैमर कैंडल बनती है तो इसका मतलब अगली कैंडल जो है वो पक्का ऊपर जाने वाली है, तो यहाँ पे लोग जो लॉन्ग ले लेते हैं शॉर्ट टर्म का पाँच दस एक्स का, और अगली कैंडल में जो है प्रॉफिट बुक करके फिर बंद कर देते हैं। फिर एक रेड कैंडल बनती है, प्राइस फिर से नीचे आता है। यही आप क्लॉकवाइज देख सकते हैं एस एन पी फाइव हंड्रेड में भी और स्टॉक मार्केट में भी क्लॉकवाइज यही ट्रेंड चल रहा है। फोर फोर आवरली की कैंडल जो है वो थोड़े थोड़े टाइम बाद जो है वो स्विच हो रही हैं, कभी ग्रीन कभी रेड कभी ग्रीन कभी रेड। तो ये तो सूरत हाल था स्टॉक मार्केट का और बिटकॉइन का। अब मैं आपको जो है फटाफट से बताना चाहूँगा बिटकॉइन के डोमिनेंस के बारे में, जो कि यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट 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 स्टेज पर है। यदि आप देखेंगे हाल फिलहाल में मई जून 2021 के बाद लंबे समय के बाद बिटकॉइन की जो डोमिनेंस है वो काफ़ी बढ़ी है और पिछले तीन या चार वीक्स में इस लाइन से टकरा टकरा के वहीं पर रुकी है। अब यहाँ पर जो मैंने डायरेक्शन बनाई है, अगर इस तरह से यहाँ से वापसी करती है, इट सीम्स लाइक कि वीकली टाइम फ्रेम पर ये लाइन जो है 44.3% की मोटी रेजिस्टेंस का काम कर रही है। या ये लाइन मुझे लगता है नहीं कि बिटकॉइन तोड़ पाएगा डोमिनेंस के मामले में। तो डोमिनेंस बिटकॉइन की गिरने का मतलब है ऑल्ट कॉइन्स काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेंगे कंपेयर टू बिटकॉइन। तो ये तो रही बात। अब हम बात करते हैं हमारी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी की, जिसमें अच्छा खासा प्रॉफिट ओवरऑल अगर हम देखें तो लॉस में है, बट प्रॉफिट जो है इस, इस बॉट का वो साढ़े तेरह परसेंट के प्रॉफिट पर है। हमने लास्ट नवंबर में जो एफ टी एक्स के दौरान कुछ लॉस खाया था वो हम रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। पर फिलहाल जो है मैं आपको अपनी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी बताता हूँ, जैसे आपने कल भी देखा 22,200 से 24,800 का हमने बॉट को इंस्ट्रक्शन दे रखी है कि इसी रेंज के दौरान ट्रेड करता रहे, और हमने आपको कई बार जिगजैग बना के दिखाया भी है। जब ये यहाँ से प्राइस गिरा 24,800 से, तो हमारी बॉट ने अच्छा खासा शॉर्ट लिया। जब प्राइस ऊपर जाना शुरू हुआ, जब उसको लगा कि हैमर कैंडल्स बन रही हैं, तो बॉट ने लॉन्ग लेना शुरू कर दिया। इसलिए बॉट जो है हमारी हार्डली 6-7 दिन पुरानी बॉट है ये, ऑलमोस्ट 2600 डॉलर का प्रॉफिट कर चुकी है। अब यहाँ से प्राइस नीचे आना शुरू होगा, टेक्निकल फॉर्मेशन उसको दिखेगी तो बॉट अपने आप डिसाइड कर देती है। ऐसा ही अचंभित करने वाला ये टेक्निक है ए आई ड्रिवन बॉट्स का, और ये मेरी कला नहीं है, ये OKX, BYBIT वगैरह पे ऑलरेडी ऑटोमेटिक ट्रेडिंग की ऑप्शन दी जा चुकी है, जहां पर आपको पैसा डालना है, रेंज देनी है, रेंज बड़ी समझदारी से देनी है। जैसे फ़र्ज़ कीजिए मैंने चौबीस हज़ार आठ सौ कुछ सोच के दिया है, अगर प्राइस चौबीस हज़ार आठ सौ क्रॉस कर जाता है तो फिर मुझे अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करनी पड़ेगी, वरना फिर मुझे लॉस होना शुरू हो जाएगा। But as long as price floats between चौबीस हज़ार आठ सौ डॉलर एंड बाईस हज़ार दो सौ डॉलर, जो मैं आपको कई बार दिखा चुका हूँ, जो मेरी डिफाइंड रेंज है, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक दे रखा है जहाँ पे मैंने ट्यूटोरियल में समझाया है, बट आप इन सब स्क्रीनशॉट्स के माध्यम से देख सकते हैं कि मेरा क्या टेक्निक थी। अब बहरहाल फटाफट से गियर चेंज करते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनानी है। बीयूएसडी के फंड के बारे में मैंने आपको बताया था, पैक्सो जो कि इशूअर है बीयूएसडी का, उसके ऊपर एसईसी ने केस किया था तीन दिन पहले। आपको हमने सबसे पहले इस चैनल में सनसनीखेज खुलासा किया था कि बीयूएसडी की अब जो है सर्कुलेशन बंद होगी। उस दिन 16 बिलियन डॉलर के बीयूएसडी बाईनैंस यूएस डॉलर कॉइन थे, स्टेबल कॉइन थे सर्कुलेशन में। इस तब से लेकर अब तक अगर आप देखें तेरह फरवरी को, चौदह फरवरी को, अब से लेकर तब से लेकर अब तक करीब करीब तीन बिलियन डॉलर के बीयूएसडी जो हैं वो रिडीम हो चुके हैं। आपको मैं बता दूं कि बीयूएसडी को ऐसा नहीं कि आप एटीएम में जाके कैश निकलवा लें, आप केवल उसको स्वैप कर सकते हैं। या तो आप बीयूएसडी को यूएसडीसी में ट्रेड करेंगे जो कि अनदर स्टेबल कॉइन है, सर्कल के द्वारा इशू किया गया स्टेबल कॉइन है। अगर आप गौरतलब से देखें तो उसकी भी सर्कुलेशन पहले तो नीचे गई थी उसकी भी, बट ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पिछले दो दिनों में उसकी सर्कुलेशन भी करीब करीब जो है एक बिलियन डॉलर बढ़ी है, चालीस से इकतालीस बिलियन डॉलर हो गया। तो तीन बिलियन डॉलर में से मान के चल रहे हैं कि ऐसा नहीं कि यूएसडीसी केवल लोगों ने स्वैप ही किया होगा, कई लोगों ने नया यूएसडीसी भी खरीदा होगा वजीरएक्स पे जाके, बाईनैंस पे जाके, बट एक बिलियन मानते हैं कि बीयूएसडी जो है यूएसडीसी में चले गए। एक बिलियन डॉलर के यूएसडीटी इंक्रीज हुए 69 बिलियन से सिक्सटी एट एंड हाफ से sixty nine and half billion dollar, तो एक बिलियन डॉलर जो है वो यूएसडीटी में चले गए। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो billion dollar alternate stable coins में तब्दील हुए, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। बाकी एक बिलियन डॉलर कहाँ गए? मेरे विचार से एक बिलियन डॉलर की ऑन चेन खरीदी बिटकॉइन की नहीं हुई है। हार्डली 200-300 मिलियन डॉलर की लास्ट वीक में बिटकॉइन की खरीदी हुई और बिटकॉइन ने शूट करके पच्चीस हज़ार तक जाने की कोशिश की। दैट इज़ द पावर. यहाँ पर मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है, जब कोई एक रुपए की चीज़ खरीदता है तो मार्केट कैप में दस गुना इजाफा आता है, राइट। तो बिटकॉइन की भी मार्केट कैप जो है एक्सपोनेंशियली बढ़ी। अब यहाँ पर देखने वाली बात है, क्या over the period of time BUSD जो कि तेरह बिलियन डॉलर के बचे हैं, ऑब्वियसली एक दिन ही जीरो होंगे, क्योंकि अगर आप सर्कुलेशन नहीं नहीं करोगे तो लोगों के पास उस स्टेबल कॉइन में भरोसा क्यों उठेगा। पैक्सो के ऊपर एसईसी के केस और एसईसी के बैन के चलते बीयूएसडी धीरे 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 खत्म हो जाएगा। हो सकता है कि टेरा लूना की तरह अगले पंद्रह दिन में खत्म हो जाए, हो सकता है कि इसको बहुत सारे महीने लगे, बट इवेंचुअली ये तेरह बिलियन डॉलर जिसमें से सोलह में से तीन बिलियन डॉलर ऑलरेडी इन्वेस्ट हो चुके हैं, सो तेरह बिलियन डॉलर और इन्वेस्ट होंगे and it will directly impact crypto currency, क्योंकि लोग कुछ मात्रा में भी अगर इसका एक अंश भी बिटकॉइन में डालते हैं तो बिटकॉइन बहुत ज़्यादा शूट करेगा। अब यहाँ पे मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि फेड के बहुत सारे को चेयर जिनको हम कहते हैं बाउमैन, जो कि वन ऑफ द स्टेट के फेड हेड हैं, उन्होंने कहा है कि भैया ऑलरेडी परसों दो फेड के को चेयर्स ने आग लगाई थी कि नहीं हम कोशिश कर रहे हैं कि अगला रेट हाइक जो है वो पचास बेसिस पॉइंट का है। श्रीमान बाउमैन का कहना है कि कि बिजनेस जो है लेबर शॉर्टेजेस की कंप्लेंट कर रहे हैं। लेबर शॉर्टेज का मतलब क्या, अगर आप यहाँ पे समझें, लेबर ना मिलना बिजनेसेस को, इसका मतलब अनएम्प्लॉयमेंट बहुत कम है। आपकी ओपनिंग्स हैं, जॉब ओपनिंग्स हैं, बट उसके लिए आपको लोग नहीं मिल रहे हैं। That is called labour shortage, which is a which is a very healthy economic science by the way. जो लोग अर्थशास्त्र के विद्यार्थी नहीं है, आइडियल सिनेरियो में बहुत अच्छी सिचुएशन है, बट ये दर्शाती है कि यूएस की इकोनॉमी बहुत स्ट्रांग है, यूएस की इकोनॉमी में जॉब्स बहुत सारे हैं, जॉबलेसनेस नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है। तो इसका मतलब इन्फ्लेशन ज़्यादा है। जब मार्केट में पैसे की सप्लाई बढ़ती है, पैसे की मात्रा बढ़ती है, तो इन्फ्लेशन बढ़ती है। और इस समय फेड का goal number one, mission number one कि हम लोग इन्फ्लेशन को दो परसेंट के नीचे लेके जाएं, जो इस समय करीब करीब छः परसेंट, साढ़े छः परसेंट चल रहा है। तो ये फेड के लिए एक, एक निमंत्रण है कि भैया आने वाले समय में आप रेट हाइक जारी रखिए, क्योंकि जितना आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं उतना मुद्रास्फीति, मुद्रा की उपलब्धता जो है वो बाज़ार में कम होती है, और जितना मार्केट में पैसा कम आएगा, बिजनेसेस कम पैसा इन्वेस्ट करेंगे, यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी और जो है मार्केट से पैसा कम होगा। मैं मार्केट से पैसा कम करने की जद्दोजहद इकोनॉमी को भी वीक करती है, इसलिए हमारे स्टॉक्स और हमारी जो क्रिप्टो मार्केट है उसमें भी पैसा कम आता है। इसीलिए हम लोग कोशिश करते हैं, उम्मीद करते हैं कि फेड जो है रेट हाइक्स ना करे, बट जितनी जॉब मार्केट स्ट्रांग होगी उतना फेड रेट हाइक करता रहेगा, उतना बिटकॉइन के प्राइस पर डाउनवर्ड प्रेशर रहेगा। Naturally Bitcoin is design to go up up up, but ये तरह के जो अर्थशास्त्री के जो प्रहार हैं ये प्राइस को नीचे करते हैं। I hope ये वीडियो आपको बहुत यूजफुल लगी होगी, क्योंकि मैंने बहुत कुछ समझाया इसमें। खैर मैं आपको दो तीन चीज़ें और कवर करूंगा, बट अगर आप ट्रेडर हैं और आप हमारी बॉट ट्रेडिंग के थ्रू पैसा बनाना चाहते हैं तो हमारे पास अच्छे ऑफर्स भी हैं OKX पे, BYBIT पे, बिटगेट पे। और अगर आप चाहते हैं कि कैसे ये ट्रेडिंग सेट की जाए तो उसके लिए भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। और अगर आप पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो एक सरल से सवाल का मैं जवाब दूंगा दोस्तों। बुधवार को फेड के सारे को चेयर्स की मीटिंग है, जिसमें ये सारे बाउमैन वगैरह जो हैं वो कोशिश करेंगे जेरोम पॉवेल को, जो हेड चेयर हैं, उनको कन्विंस करने की कि भैया आप पचास बेसिस पॉइंट का रेट हाइक कीजिए। आपको क्या लगता है कि मार्केट, क्योंकि मेरे विचार से ना एक थोड़ा सा ब्लफ भी होता है कि फेड चाहता है कि इकोनॉमिक स्ट्रांग रहे और फेड शायद ये नहीं चाहता है कि कि इन्फ्लेशन दो परसेंट जाए, पर इन्फ्लेशन है two percent is is a ख्वाब मेरे ख्याल से। ऑलरेडी जो इन्फ्लेशन का करंट स्टेट है वो ठीक है, इतना बुरा नहीं है, बट महंगाई जो है वो जीवन का हिस्सा है। भारतीय हम लोग तो कई सालों पहले सीख चुके हैं, अमरीकियों को इसकी आदत नहीं है। मेरे विचार से आदत बन जाएगी। आपके विचार से क्या फेड अपने अपने इस कर्तव्य पर अडिग रहेगा और रेट हाइक करता रहेगा और इकोनॉमिक की वाट लगाता रहेगा, या बहुत जल्दी समझ लेगा कि इन्फ्लेशन जो है पाँच चार परसेंट से नीचे नहीं जा सकती? कमेंट करके बताइए और अपना B U S D address नहीं, अपना U S D C address डालिए इस बारी, क्योंकि बी यू एस डी खत्म होने वाला तो कोई फ़ायदा नहीं है। हम लोग यू एस डी सी या यू एस डी टी में पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो यू एस डी टी का भी आप लिंक डाल सकते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।